कि शाम जिनकी नए जगडों में फसादों में कटी रात बस खुद कुशी करने के इरादों में कटी ऐसे कम बख्तों को मरने से बचा लू तो हसुआ भारत में रहना है तो भारत से प्यार करो नहीं इस भारत से मुख मोड जाईये जिस मुल्क केरिवाजरीती नीती हों पसंद उस मुल्क से ही ने जनाता जोड जाईये एक राजा ने मांग भरी फिर मेरा मस्तक फोड दिया पांच साल वाला गठ बंधन दस महिने में तोड दिया सुल जाविबाद स्री राम जन्म भूमी वाला बन रहा मंदिर है जै सिया राम की नाच नर नारी जूम धरती को चूम चूम देव गण बोले जय जय योध्या द्रांटी तुमने गोकुल की गोपियों से अगर प्रेम काविया करन पढ़ा है फर्क नहीं होता है राजा और भिखारी में दौनों की सांसें काटी है समय की तेज कटारी दोस्तों नमस्कार मैं डॉक्तर प्रवीन शुक्ल आपको प्रणाम करता हूँ सत्मोला कवियों की चौपाल मैं आपका हर दिक स्वागत करता हूँ सत्मोला नमकीन इससे बेटर है नमकीन इससे बेटर है नथिंग हां सत्मोला नमकीन सब्सक्राइब करते हैं तो मैं आज ऐसा प्रारंट देने जा रहा हूं प्रारंब होता है जिनकों जिनके गीतों को सुनकर एक अलग सा प्रभामंडल बनता है और वो कहीं से भी प्रारंब करें उनके गीतों को कहीं से हुम चैनित करें कही बार बताते हैं लेकिन वह कुछň न कुछ नया निकाल के ले के आती रहे हैं और उनका एक गीत काल जई गीत बन चुका है मेरे पास उनके गीतों की पूरा मेरे पास कलक्शन है और जब भी मैं अगर सच में कहूं कि अगर मैं तणाओं में होता हूँ या अगर कहूं उसे वढ़ कर आ अफसाद में होता हूँ तो मैं उन घीतों को तुरंट में अपने कान में इयर्फोन लगा करके सुनता हूँ और ऐसे ही गीत जब उन्होंने कहा एक अफसाद का समय होता है जब हम अपने अपनों से कहीं दूर कटे होते हैं उसमें दिल की धड़कने बताती हैं दिल की धड़के ने बताती इतनी शानदार गजल जब इन्होंने इतनी गजल लिखी डाली होगी और जब पढ़ा होगा तो इन्होंने अपने आप ही बोलाओगा वह क्या चीज है डॉक्टर किर्टी काले दन्यवाद प्रबीन जी जिस रचना के लिए आपने भूमी का बनाई है मैं वही प्रस्तुत करती हूं और सत्मोला कवियों की चौपाल में आप सभी दर्शकों का बहुत-बहुत स्वागत और अभिनंदन करती हूं सुनिएगा स्वागत कि आद कोई करता है हिचकी याँ बताती है कि याद कोई करता है हिचकी याँ बताती है याद कोई करता है हिचकियां बताती है कौन पास कितना है दूरियां बताती है दूरियां बताती है क्या अन्दाला है के दीन reverb Nepal doctor कौन पास कितना है दूरिया बताती है एंच रेपनल गों के लिए कि दीरे धीरे खुलते है ओँ हा रीरे बादे मारे ये दिलों के दर्वाजे दिल की बात आखों की खिड़कियां बताती है बात आखों की खिड़कियां बताती है और बंदना जी बहुत ध्यान से सुनेगा ये आज भी तडपता है दिल किसी की आदों में आज भी तडपता है दिल किसी की आदों में ये किताब में रखे वहाँ किताब में रखी चिठियां बताती है और प्रेम के क्षणों को इस तरह से भी कहा जा सकता है कि रात भर जगी है रात और रात भर बुई बरसा कि रात भर जगी है रात रात भर हुई बरसाट रात भर जगी है रात शब के राज को चटकी पहले सुन्तों लीजिये कि शब के राज को चटकी अरट भर जगी हे रात बरुए बरसाथ शब करास को चट तकी चुडिया बताती है शब के राज को चट की चुडियां बताती है बहुत खूप शुड़ाथ और ये शेर साधना टीवी के सारे देश भक्त शुरताओं के नाम स्वागत कि जुल्म के मुखालिफ अब इनकलाब आना है कि जुल्म के मुखालिफ अब इनकलाब आना है जुल्म के मुखालिफ अब इनकलाब आना है जुल्म के खिलाफ उठती मुठियां बताती है और जो हमारे सैनिक भाई सरहत पर तैनात होकर हमारी रक्षा करते हैं उनके लिए ये अंतिम पंक्तियां कहती हूं इस रचना की कि जल्म के खिलाफ उठती मुठ्धियां बताती हैं और भाई की भुजाओं के शौरे पर भरोसा है कि भाई की भुजाओं के में वीए प्रखाना बताती है में वीए वहाओं के खिलाओं के चेश्चियां के खिला याद कोई करता है श्चिक्यां बताती है बहुत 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 यह आप सुनिश्चित तोर पे आप समझ गए होंगे कि आज सत्मोला कवियों की चुपाल में किस प्रकार की कावे की सरिता में आपको डुबकी लगाने का अनंद प्राप्थ हो रहा है अब मैं जिनको बुलाना चाहता हूं वह क्योंकि एक जिस प्रकार का एक गीतों का एक आनंद का जो सुरोवर में से जो उचल उचल के कुछ चलांगे लगाए लगा के छीटे भी बाहर जाते ना उसको फिर समेटना इतना असारे कारणी होता से इंचालक को कि हम सीधे हम गीत इसको उसका बुखार भी धिरे धिरे उतारना पड़ता है लेकिन मैं रुखार उतारने की बाद नहीं कर रहा हूं अनंद का एक और बुके लगाने के लिए मैं आमंत्रित करना चाहरा हूं बंदना कुँगर रायजादा बहुत ही श्रेष्ट गीतकार हैं और सही मायने में अपनी सुप्रसिद्ध पिता यानि हमारे चाचाजी डॉक्टर कुर विचेंगी के सुपत्री हैं मैं बहुत ही उनको एक प्रतिनी दीक रूप में उनको देखता हूं तो मैं सही नहीं माइने में सुझता हूं कि चाचाजी स्वेम बैठे हैं जा जोरदार तालियों के साथ म सही आधने जोर राज़ान इसरा बददार कदारर खाजयों है ॉस ऑū च्क्नेमें ज्वालाद की है सीने में ज्वाला धतकी है और आंख में है पानी सीने में ज्वालाध्द की है और आख में है पानी, अब न सहेंगे, अब न सहेंगे, हम तेरी ये मन मानी, सीने में जो आलाधद की है, और कहती हूं, तूने खंजर ही घंपे हैं, पीठों पर ही वार किया, तूने हर दम दिया है धोका हमने तुझ से प्यार किया है इतिहास गवाह की तूने हर दम तलवारे तानी अब न सहेंगे अब न सहेंगे हम तेरी ए मन माली सीने में ज्वाला धदकी है और आख में है पानी सीने में ज्वाला धदकी है और हम आहिंसा के पुजारी हैं तूने सोचा हम चुप हैं तो हम डर करके रहते हैं नफरत की आधी आए तो हम उसके संग बहते हैं नफरत की आधी आए तो हम उसके संग बहते हैं मिट जाएगा तू जग से मिट जाएगा तू जग से ये बात नहीं तूने जानी मिट जाएगा तू जग से ये बात नहीं तूने जानी अब न सहेंगे अब न सहेंगे हम तेरी ये मन मानी सीने में ज्वाला धद की है और आख में है पानी सीने में ज्वाला धद की है और अब अपने करमों का फल तुझको तो भोगना ही होगा हद कर दी है अब तूने बस तुझे रोकना ही होगा व्यर्थ नहीं जाने पाएगी व्यर्थ नहीं जाने पाएगी उन वीरों की कुर्बानी अब न सहेंगे अब न सहेंगे हम तेरी ये मन मानी सीने में ज्वाला धद की है और आख में है पानी सीने में ज्वाला धद की है और हमारा देश अनेकता में एकता का देश है तो कहती हूं हिंदू मुसलिम सिख इसाई यहां प्रेम से रहते हैं चाहे जो भी हो सारे ही मिलकर अब यह कहते हैं चाहे जाती धर्म अलग हो चाहे जाती धर्म अलग हो पर हम है हिंदोस्तानी चाहे जाती धर्म अलग हो पर हम है हिंदोस्तानी अब न सहेंगे, अब न सहेंगे हम तेरी ये मन मानी सीने में ज्वाला धदकी है और आख में है पानी सीने में ज्वाला धदकी है ये थे डॉक्टर बंदना कुमर रायजादा जी बहुत इस्वेश ट्रसना अगले में आपका आधिक आपको साधुवा देता हूं और ऐसे ही साहित्यकि के सरमोर्व यह हिंदी भाषा को जिटना उन्होंने पललवित किया है अपने इसमें उध्यान से चाए वो श्को बोलते ना कि हिंदी के ट्यूर्षन दे करके व्यक्ति produkt जिसे वह साथ ही साथ आपने विश्व में कितने हिंडी के चात्र की थी आरी यानि की हिंदी भाषा को आप ने जितना जिस प्रकार से लोगों के कनकन में आपने व्याप्त की जब वो कहना हम एक बच्चे के पहले दिन का स्कूल होता है तो एक जैसे कि आपको सीधा वर्तमान से उठा करके अतीत में ले जाके रख देते हैं ऐसे दुरलब कवी मैं अनिल जोशी जी को साधर अमंत्रत करता हूं जोरदार तालिव के साथ अनिल जोशी जी का स्वागत धन्यवाद प्रवीन जी इतने विश्यत स्वागत के लिए मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है इस मंच पर कीती जी हैं प्रमोज जी हैं वंदना जी हैं और पी जो ये पूरी टीम है सब का विनंदन करते हूं मैं अपना कावे पाट करता हूं क्योंकि भाशा की बहुत कर दी यह दिपि क्या होता है कि कई बार हम लोग अपने ही परिचा से दब जाते हैं तो चुंकि ये भाशाई मेरा परिचा देश विदेश में इतना जादा है कि मेरा जो कभी रूप है मेरे दो कावे संग्रह प्रकाशित हैं मोर्चे पर और नीम का है और तीसरा कावे रहे तयार है शब्द एक रास्ता है उसकी एक कविता जो की काफी वाइरल होई थी एक समय में उसको करने से पहले चुंकि उन्होंने भाशा की बात किये तो कुछ पंगतिया में भाशा के समन्द में बताता हूं मेरी कविता है भटका हुआ भश वह इंग्लेंड में जिस समय में था उस समय में लिखे गई तो उसकी कुछ पंगतियों से बात शिरू करता हूं जी धन्यवाद जो भाशा की इस नई पीड़ी के साथ समस्याएं आ रहे हैं जिस तरीके से एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में भाशा का शय हो रहा है यद्द पी वो इंग्लेंड के ब साथ करते हुए सुना तो बड़े गौर से देखा हुम हम है हिंदी बोलता हुआ उसने मुझे जब दे करते हुए उना तो बड़े गौर से देखा है और अपने मित्र से कहा My grandpa used to speak in this language Hindi बोलता हुआ मैं उसके लिए विचित्र था जैसे दिवार पर ठंगा हुआ कोई चित्र था जैसे हार तो पहनाया रहा सकता है पर गले से नहीं लगाया रहा इसी कविता की कुछ अंतिम पंक्तियां मैं सुनाता हूँ को कि हमारा ये जो दारोमदार है भाषा का ये युवाओं पर है तो चुकि मैं दूसरी कविता एक सुनाना चाहता हूँ आप लाओं को तो इस कविता की अंतिम पंक्तियां है जो युवाओं से पर केंद्री थे उसे आवाज दो उसे आवाज दो वो एक शक्सियत है जो जवाब भी बन सकती है और सवाल भी वो एक चिंगारी है जो राख भी बन सकती है और मशाल भी उसे आवाज दो उसमें कुछ न कुछ है जो खौलता है तुट लाता ही सही अपनी भाशा तो बोलता है उसे है जो भारत की संस्कृति देवताओं को जमीन पर बुला सकती है वो उसकी सोई हुई शिराओं को भी जगा सकती है उसे आवाज दो वो सुरंग के मुहाने पर है वो आएगा अवश्य तो कि वही तो है अपना भटका हुआ है मित्रो एक कविता जिसके आसे कुछ साल पहले दो साल पहले हम सब लोग एक बहुत बड़ी विभीशिका से गुजरे है और जो हमने देखा वो शायद जीवन में कभी नहीं देखा होगा उस समय में हमने देखा कि लाखों करोड़ों की संख्या में शेहर छोड़कर कुछ मज दूर गाउं चले गए यह पूरा एक हमारी जो समाज व्यवस्ता है हमारी जो सोच है उसके उपर काफी बड़े प्रश्न खड़े करता है तो उस समय मेरी कविता का वीडियो वाइरल हुआ था उस कविता को मैं सुनाता हूं कविता का शीशक है उसे घर जाना है जैसे फू पीलापन आम में मिठास होटों पर प्यास वैसे ही उसकी सांसों में बसा हुआ है घर जैसे फूल में होती है सुगंद सांसों में पीलापन आम में मिठास होटों पर प्यास वैसे ही उसकी सांसों में बसा हुआ है घर इसलिए उसको घर ही जाना है पर तुमारा घर तो यहा मासा हो जाता है यहां मैं रहता हूँ किराय का छोटा सा मकान है पर मेरा घर गाम में ही है वे सुनी आखों से देखते हैं दिवारों और चारों तरफ फैले इटों के अनंत विस्तार को धुए को जिसमें उसकी सांस रोज कम हो जाती है उसे यह नहीं पता कि अगर उसे कोरोना हो गया तो वे आखरी सांस कैसे छोड़ेगा कौन से सरकारी हस्पताल की बेंच पर निपट परायों के बीच में दम तोड़ेगा उसे घर जाना है दरसल उसे उपचार पर भरोसा है ही नहीं है उसे लगता है कि मा ने पूजा की है पत्नी ने रखा है बट सावित्री वृत पिता ने दुआएं मांगी हैं दवाई और उपचार से क्या सधेगा अगर वै बचेगा तो उनीखी वज़े से बचेगा उसे उपचार पर भरोसा नहीं है उसे लगता है मा ने जैसे बचेगा उसे घर जाना है उसे लगता है कि मकान मालिक के लिए सिर्फ किराइदार कारखाना मालिक के लिए सिर्फ मजदूर और सड़क पर चलने वालों के लिए बिहारी और सड़क पर चलने वालों के लिए बिहारी कोरोना बिमारी है पर मनुष्यता का अपमान यह तो महामारी है मनुष्यता सड़क पर उसे पुलिस ने मुर्गा बना रखा है मनुष्यता सड़क पर है उसे पुलिस ने मुर्गा बना रखा है वे उकडू चल रहा है उसे कोई परिशानी नहीं शहर में रोच ऐसे ही चलवाते हैं मनुष्यता सड़क पर है उसे पुलिस ने मुर्गे बना रखा है वह उंकडू चल रहा है उसे कोई परिशानी नहीं शहर में रोज ऐसे ही चलवाते हैं रेंग ना उसकी सामान्य मुद्रा है चाहे जो हो उसे घर जाना है उसे चलना है पांच, देस, पचास, सो, दोस्सो, चार्सो किलोमीटर भूप, प्यास, गर्मी, तेज धूप, पाउं में छाले पता नहीं वे कहां तक पहुंसता है जीता है या मरता है पता नहीं वे कहां तक पहुंसता है जीता है वे मरता है व्यवस्ता को क्या फर्क परता ह बस उसे घर जाना है यह सब्विता की शाम है यह सब्विता की शाम है जैसे पंची लोटते हैं अपने घोंसलों में जैसे पशु लोटते हैं अपनी मांदों में ऐसे ही अपने विस्तार पर पश्चाताप करती हुई पंक समेट रही है यह सब्विता जैसे पंची लोटते हैं अपने घंसलों में जैसे पशु लोटते हैं अपनी मादों में अपने विस्तार पर पश्चा पाप करती हुई पंक समेट रही है यह सब्पेता जिस जिसको इस सब्प veterans ने बेगर कर दिया हैं यह एक ऐसा चित्र था और मेरे ख्याल से हमारे संपोण जीवन काल के अंदर ऐसा चित्र प्रभू करे दुवारा नाये और आज हम जिनको प्रस्तित करने जा रहे हैं देश के लब्द प्रतिस्ठित गीतकार श्री परमोद मिश्र निर्मल जी आप बहुत ही आपके रसना धर्मिता बहुत ही सारगर्वित है आप श्री गुपालदास निरत जी के साथ आपने कई वार काईपाट किया है आपके कई गी फिल्म के फलक पर इंतियार कर रहे हैं तो मैं ऐसे गीत का श्री परमोद मिश्र निर्मल जी को नामंत्रित करता हूं सत्मोला कमील चपाल में जा जोड़दाप शालिवास साथ है नमस्कार जब जब प्रेम कहानी लिखना अपनी प्रीत पुरानी लिखना और प्यार लिखो तो सब से उपर आँखों वाला पानी लिखना जब जब प्रेम कहानी लिखना एक गीत कुछ पंतियां आपको दे रहा हूं और आप सब कवियों के नाम है वो गीत रचना किरती जी हमारे बीच में है और कविता ये सामने पढ़ रहा हूंगी मैं जलाता रहा आरती के दिये मैं जलाता रहा आरती के दिये साधना दार आदूर जाती रही मैं जलाता रहा आरती के दिये साधना दार आदूर जाती रही मैं जलाता रहा आरती के दिये बंद दिखे आप प्रभुति करचना काशना है हर कहानी रही अंकही इस तरह सीप में बंद मोती पड़ा जिसुतर हर कहानी रही अंकही इस तरह सीप में वंद मोती पड़ा जिसु तरह या मिलन की कुवारी किसी आश्को या मिलन की कुवारी किसी आश्को डस गया हो जाने निठुर चिर गड़ मैं घटाता रहा उम्र के फासले मैं घटाता रहा उम्र के फासले मैं घटाता रहा उम्र के फासले जिन्दगी पासा दूर जाती रही मैं जलाता रहा ऐरती के दिये साधना द्वार आदूर जाती रही मैं जलाता रहा। और जो प्रेम का यूग है इसमें कोई भी व्यक्ति अपना प्रेम कमतर नहीं आगता। हर कोई कहता है कि मेरा प्यार लेला मजुनों से सबसे जबा है। तब कहता हूँ कि कौन समझे यहां प्रीत में हार को मन संजोता रहा हर नए प्यार को कौन समझे यहां प्रीत में हार को मन संजोता रहा हर नए प्यार को अंजरी भर खुशी के लिए उम्र भर खट खटाता रहा भाग के द्वार को बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा के लिए उम्र भर खट खटाता रहा भाग के द्वार को मैं सजाता रहा हर कली चाह की आश्तियार सी टूट जाती रही मेरा जीवन व्यक्तिव दर्शन भी है अपना मेरा जीवन दर्शन भी है देखें कि भावों अभावों भरा बालुपन जवानी के टुकड़े भी दो दो हुए एक जमी बन गया आसुमा दूसरा तो टुकड़े हुए भावों अभावों भरा बालुपन जवानी के टुकड़े भी दो-दो हुए बधी दो दो हुए, एक जमी बन गया, आसुमा दूसरा, मिलन जब हुआ, दोनों रो दिये, गुनगुनाता रहा गीत शिंगार के, गुनगुनाता रहा गीत शिंगार के, जिंदगी आसुमों से नहाती रही, जलाता रहा आरती के दिए, हाँ जलाता रहा आरती के दिए, साधुना दार आदू जाती रही, मैं जलाता रहा सत्मोला कभियों की चोपाल को आज जो इस नवंबर महा जो दिसंबर में और नवंबर में प्रसारित होगा, आप इसमें इस परस्ट रूप से देखेंगे, कि यहां गीत परधान, समस्त जितने भी कभी आए, वो गीत और गजल के थे, हास से जीवन का एक अटूट अंग है, अनिवारे आंग है, व्यंग, लेकिन हमने आज तक जितने भी कभी सम्मेलन जितने भी होते हैं, वो ठाका सम्मेलन तक आ गया, और अब तो चुटकला सम्मेलन भी आये जो थोने लगे, यानि लाक्टर शो भी आये जो थोने लगे, और कभीता कहीं वहां से प्रस्थान कर सुकी है, कभीता कवा अगर आगमन देखना है, कभीता का सीर्स देखना है, तो आप सत्मोला कभी की चौपाल आप निधनतार हमारे साथ देखते रहें, मिलते हैं एक छोटे से कमर्शल ब्रेक में, आप तब तक लेते रहें, सत्मोला की खट्टी मीठी गोल्यों का आनंद और मिलेंगे कुछ एक्षनों बाद सत्मोला कभी की चौपाल में में अब मैं जिनको वरिष्ट श्रेणी में जिनको मैं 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 आमत्रत करना चाहता हूं, वै है हर्याना ही नहीं देश के सुप्रसिद्ध का वे हस्ताक्षर और मेरे युवाकाल के साथ ही, आप अखिल भारतिय साहित्य परिश्यद हर्याना के आप संगठिन मंत्रे भी होत जिस प्रेणा से फली भूत होकर गया आगे पल्लवित हो रहा है, उसका संगठिन नाम होता है अखिल भारतिय साहित्य परिश्यद हर्याना के संगठिन मंत्री हैं और आज हमारे बीच में पधा रहे हैं और श्रेष्ट कभी हैं और बहुत आप एक उचस्तर के आप विद् इस पल है, मैं आपका सत्मोला कमी चपाल में बहुत हार्दिक स्वागत करता हूँ, डॉक्टर जर्दीफ शर्मा राही हुआ है, जी शुक्रिया प्रविन जी, देश के साहित्य और संस्कृति के लिए बहुती बेजोड कारिये कर रहा साधना टीवी चैनल बहुत बधाई का पात्र है, आपने मुझे यहाँ अपने कवीता पाठ के लिए अवसर परदान किया, आपका भहुत शुक्रिया और साधना के सभी दर्षकों को मैं अपना परणाम प्रस्तूत करता हूँ, नमस्कार, साहित्य की अराधना साहित्य के स्तूति मा सरस्वती वंदना के साथ क करना चाहूंगा? मा शार्दा की स्तूति के पस्चात, देश के प्रेम और सोहार्द के लिए एक मुक्तक, आज पूरी दुनिया, तीसरे विश्व युद के मुहाने पर खड़ी है, देश नफरती हवाओं के दोर से गुजर रहा है, ऐसे में मैं सभी देश वासियों से गुजारिश करता हूं कि वो प्रेम प्यार का गीत गाते हुए एक मुक्तक आप सब के लिए, अपने दिल से कोई दिल मिला लिजिये, हो कोई फासिला तो मिटा लिजिये, जिन्दगी ये बहुत छोटी है साहिबो, हो गिला शिक्व अगर तो भुला लिजिये, कारगिल युद के समय के दोरान की वो पंक्तिया पूरे प्रिवार के प्रिवेश से उठाई हुई, आपके सामने रखता हूँ, लाम पे फोजी घर में भोजी दो दो जिन्दगी सिस्क रही, लाम पे फोजी घर में भोजी दो दो जिन्दगी सिस्क रही, कारगिल युद के दोरान सर लेंड लाइन का जमाना हुता था, और उस समय जब भी किसी फोजी के घर या कोई प्रोशी है कहता कि ताई तुम्हारा तारा टेलीफोन आ गया, तो पूरे परिवार के रोंगटे खड़े हो जाते थी, कि नहीं जाने कैसी खबर आ गई, तो आप महसूस कीजिए उस दोर को, कि पले पले खटी का, पलभर में क्या हो जाएगा, कोई खबर किसी को ना, पलभर में क्या हो जाएगा, कोई खबर किसी को ना, मा की ममता, बहन की राखी, बापू की खांशी हिच्क रही, लाम पे फोजी, घर में भोजी, दो दो जिन्दगी शिच्क रही, दो दो जिन्दगी शिच्क रही, ये थे डॉक्टर जगदीप शर्मा राही जी, और इन्होंने गागर में सागर भर दिया, बहुत कम आपने मुक्तक अपने सरस्ति बंदना जो रखी, वो सही माईने में, और सबसरी बात है कि आप संगठक हैं, संगठक समय की सीमा को ध्यान में रखते वे, अपने यश अप्यश की परवा किये बगए, अपनी बात को कम समय में कहने का एक आदी होता है, वो संगठक होता है, ऐसे हमारे संगठक डॉक्टर जगदीप शर्मा राही जी को मैं साधवाद देता हूँ, इतने श्रेष्ट कावेपाट के लिए, और मैं उनसे अग्रे करूँगा, आज समय कम भी रहां, लेकिन इसके बावजूद भी हम चाहेंगे, आप और आपके टीम सदेव, आपके माद्यम से नए बच्चे भी इसमें कावेपाट कर सकें, हादिक साहडवाद, जब्धिश शर्मा काहिए, और मैं जिनको आमंत्रत करना चाहता हूँ, वे होते हैं, हमारे बुलंद शहर जागीराबाद से हमारे बीचे पाधारे हैं, और आप शिरी प्रमोद गुप्त जी आप शेष्ट कवी हैं, साथ ही साथ आप संसकार भारती बुलंद शहर के आप जलाद्यक्ष्मी हैं, और साथ ही साथ है, आपकी धूहजार से अधिक रचनाएं भिन-भिन समाज में लोकप्री है, समाचार पत्रों में आपकी छपती रहती हैं, और ऐसे और आपके कई अनेक पुस्तके भी प्रकाशित हो चुकी हैं, ऐसे जेस्ट और स्रेस्ट कभी मित्र हमारे बीचें पढ़ारे हैं, जा जोरदात तालियों के साथ श्री परमोध गुप्त जी का हार्दिक स्वागता है, परमोध गुप्ति-जी। पहले मुक्तक सुनाना चाहूंगा मैं और उससे पहले मंच को साधर प्रणाम और विसेश कर प्रवी राणियर जी को और जो आगामी स्रोता हैं उनको वर्तवान स्रोताओं को और देखें मुक्तक कि बगल की छुरियां हैं अब चुबने लगी क्योंकि उनकी म्यान हैं फटने लगी और हां उचत है फूलों का उपास भी आदमी में ज़ाड़ यां उगने लगी और देखिए एक गीद देखें सभी अधिकान से नेताओं पर व्यंग करते हैं मैंने वो दरों पर व्यंग कि हुआ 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 हाँ हुआ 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 और रोज रोज मत पी बेटा, रोज रोज मत पी बेटा, अम्मा समझाएंगी, कुछ कम पैसे में ये सब वो तल्बिक जाएंगी। रोज रोज मत पी बेटा, अम्मा समझाएंगी, कुछ कम पैसे में ये सब वो तल्बिक जाएंगी। और कौन सुने, कौन सुने, अम्मा की हम हुड़ दंग मचाएंगे, अपने भी घर रोजाना अब पवे आएंगे। अम्मा को वैसे बोतल और पवे का पता नहीं है, फरक और लेकिन हुस्यार बहुत हैं। आगे देखें, एक और संदेश देना चाहा है। और महले की वोटों के पैसे खा लेगा। और देश के ऐसी भाग्य विधाता ठेका पाएंगे, अपने भी घर रोजाना अब पवे आएंगे। और आगे देखें, कि बिना बात के काम छोड़ कर हम लेंगे पंगे। और रोज-्रोज गलीं में भैया फिर होंगे दंगे। और बैठेंगे जो घर में खीच के बाहर लाएंगे अपने भी घर रोजाना अपवे आएंगे और आगे देखें ये लोक तंत्र की खूब सूर्ती कहूंगा क्योंकर कानून का बहुत गंदी तस्वीर है कि मना किसी से नहीं करेंगे क्योंले मित्र बुराई मना किसी से नहीं करेंगे क्योंले मित्र बुराई और साड़ी हर प्रत्यासी से ले आई हैं ताई और गुट का देशु कूपागल का वोट दिलाएंगे अपने भी घर रोजाना अब पवे आएंगे और अन्तिम बंद देखें देखें इसमें भी मैंने इक अलग संदेश देना चाहाँ है और देश के नेता वही बनेंगे जिन पर इनका ठपा और फिर भी हम नेता जी को दोसी ठेहराएंगे अपने भी घर रोजाना अब पवे आएंगे अपने भी घर रोजाना अब पवे आएंगे और सही माइने में किस प्रकार से आज वोटर को प्रभावित करने का प्रयास होता है और किस प्रकार से हम लोकतंत्र के इस पावन यज का हम उपहाश बढ़ाते हैं उड़ाने वालों में नेता भी है तो मतदाता भी है अब मैं मुंत्रित करना चाहता हूं देश के लाडले हमारे कभी राकेश रतन जी पिली भीत से हमारे बीचे पढ़ा रहे हैं देश का कोई ऐसा स्थान नहीं दूर स्थान जहांसे सत्मोला कमी चुपाल के कभी नावाऌ कुर्म्ट र्मारे बीच में आते हैं लेकिन कुछ श्रेष्ट जनविह आते हैं उसमें से एक राकेश रतन जी की श्यकुड़ों रच्नाय LOT समाचार पत्रों में प्रकाशत होती रहती हैं आपकी नेक पुस्त के भी प्रकाशत हो चुकी है और आप बहुत ही विलिक्षन प्रदिवा के आप कभी है राकेश रतंजी पीदी हीट से बधा रहे हैं जटोडात उलंगे सास्थ राकेश सवारा मैं हिर्दें मैं अपने आपके सामने रख रहा हूं अपने एक ऐसे परेमी के लिए जो की सभी की जीवन में प्रेमी होता है और उसे वो सरवस्द सुमांता है अपना तो उस प्रेमी में हमें क्या-kया दिखाई देता है वहमें लगता है उस भूमिका को लेकर के के मैं अपनी कवता आपके सामने रख रहा हूं सुनियागा आनंद लीजेगा तेरे सब्धुसरों का संगम है तेरे सब्धुसरों का संगम है हलकरते प्रस्ण सवालि के अंधियारे हां अंधियारे दूर भगदेटे तेरे नैने हैं दीप दिवाली के अधियारे दूर भगा देते तेरे नैने हैं दीप दिवाली के अगला बन सुनिएगा प्रती पल प्रती दिन प्रती छण करता मन अंतर सुख की अधिलासा प्रती पल प्रती दिन प्रती छण करता मन अंतर सुख की अधिलासा पर इस दुनिया का चलन देख मुर्जाती इसकी हर आसा पिर ब्याकुल विहवल है रामन पिर है राम्याकुल विहवल मन कहता जग बंधन खाली के अंधियारे आह अंधियारे दूर भगा देतेते तेरे नैनेहें दीप दिवाली के तुम घन दी हमिसे अचम मदा म लां डुमा अढαरे amm ऑकर को रजीर इंगन ऊझाओसाउ पर आत्च वाद और्च यंए और टूम जाबर आत्च वारे रजनी गंधा आधार हो तुम द्रण मन्थन के आलंब हो मत मत वाली के अधियारे हां हां अधियारे दूर भगा देते तेरे नैनेहें दीप दिवाली के अंतिम बंद सुनिएगा मेह की मह की सांसों में मेह की मह की सांसों में तुम जीवन कानन के चंदन हो खुस हाली बर्त मानि की तुम जन्मों जन्मों का बंधन हो सूखा मन त्रण जो लहरा दे बोहरत लवन हर्याली के अंधियारे हां हां अंधियारे दूर भगा देते तेरे नैनेहें दीप दिवाली के प्रेमी के लिए जिसे हम स्रवास मानते हैं फिर फुनहा एक चोटी सी कवता सुनियागा एक मुक्ता सुनियागा तपते अंता स्थली की सिहरन जीवन का पावन बंधन हो तुम उजयालों के दिवा सोपन तुम अध्यारों के क्रंदन हो मैं कैसे बया करूं तुमको मुझे सब्द नहीं मिल पाते हैं तुम हो जीवन आधार मेरा तुम सांसों के इस पंदन हो तुम हो जीवन आधार मेरा तुम सांसों के इस पंदन हो बहुत अच्छे राकिया जी बहुत अबार, बहुत अच्छे, ये कई बार हमारा सचमोला कर्मियों की चोपाल का सोभाग्य मेंpieces बन जाता है। वे हैं राकेश रतन जी ने इतना सांदार गीत रखा इतने अच्छे मुक्तक रखे और इतना प्यारा गीत और इतना अच्छा मीटर उसका था और अब मैं जिसको सत्मोला कम्यों की चुपाल में आमंतरत करने जा रहा हूं वे होते हैं देश के एक लाड़ ले कभी कपिल मिश्रा प्रया प्रयागराच से हमारे बीच करतार है और जहां पर तीन नधियों का संगम होता हो महा संगम होता हुट गणगा जμणा सुरसवती aproxim שנी आप सहिते की को समहित करते हूं यहाँ पर पहुंचिया मैं बहुत ही अपने अनुझ कपिल मिश्था को बहुत ही लाड़ दुलार के साथ मंथ्रित करता हूँ कपिल बिश्रा प्रयाग राश से सरुप्रथम बाणी की अधिश्ठात्री देवी माता सरस्वती को गणोक देव भगवान गजानन के सहित में प्रणाम करता हूं तत पर शात यहां पर उपस्थित सभी प्रभुद्ध कवियों के चर्णों में अपनी आहुत शुरूप प्रणाम शुरूप चार लाइन समर्पित करता हूं कि हे कविकुल के उतक्रिष्ट सिरो मरी प्रणाम आपके चर्णों में अभिवादन है अभिनन्दन है है नमन आपके चर्णों में साश्टांग डंडवत करता हूँ कविराज आपके चर्णों में मेरी रचना अब पहुचेगी आप सभी के कर्णों में मेरी रचना अब पहुचेगी आप सभी के कर्णों में इससे पहले कि मैं अपनी कविता जुदेश की गद्दारों पर लिखी है उसे पढ़ूँ आप सभी के समक्ष उससे पहले मैं कोई भी कावपाथ मंच छोटा हो या बड़ा मैं अपनी चार लाइन मा पर जरूर समयर्पित करता हूँ तो चार लाइन माँ पर उसके बाद मैं अपनी कावेपार को कारम करता हूँ कि किसी से अब नहीं कहता कि मेरा साथ दे दो तुम मेरे कमजोर हाथों में जरा साथ दे दो तुम ये दुनिया की सभी खुसियां मुझे ना चाहिए भगवन और अंतिम लाइन में आप सभी के प्यार चाहता हूँ ये दुनिया की सभी खुसियां मुझे ना चाहिए भगवन मा के याँ चल में सोता था वो वाली रात दे दो तुम मा के याँ चल में सोता था वो वाली रात दे दो तुम किसी से अब नहीं कहता कि मेरा साथ दे दो तुम जो मेरी एक कविता है देश के गदारों पर लिखिए ना हिंदू पर ना मुसलिम पर एक लड़का था जिसने कभी लिखा था अपनी किसोरा वस्था में कि ना कुरान से नफरत है ना पुरान से नफरत है जो देश का गद्दार है उस सैतान से नफरत है उसी लड़के ने लिखा था जो हिंदू-मुस्लिम दंगा करा के नेता लोग चुनाव जीत लेते हैं फिर आपस मीट मटन की पार्टी करते हैं उन्ही नेताओं के लिखा था उस लड़के ने कि गले लगते हैं पहले फिर गले को काट देते हैं जहर ये हाथ में रखकर हाथ में हाथ देते हैं मेरे इस देश के नेता अगर देखे कहीं एकिता हिंदु मुसलिम बता करके उन्हें फिर बाट देते हैं हिंदु मुसलिम बता करके उन्हें फिर बाट देते हैं आखरी लाइन समर्पित करता हूं कि हर उस फन को कुछलेंगे जो भी सुगलेगा हिंदुस्तान में हर उस फन को कुछलेंगे जो भी सुगलेगा हिंदुस्तान में देश्क गदारों को हम सम मिलकर सबक सिखाएंगे हिंदु मुसलिम मिलकर सारे बंदे मातरम गाएंगे अगर किसी ने की गदारी समझो सैतान अभी भी जिंदा है जिनको मर जाना था पहले दुरभाग अभी तक जिंदा है हारे नहीं है युद्ध कभी हम दुस्मन के चलचंदों से हर बार मात खाई हमने अपने घर के चैचंदों से पुलु आमा का हमला यारों इसका प्रत्यक्च उधारन है और तुम्हारे हाथों में बस केवल आमरन अंसन है चोण आमरन अंसन अब तु खुद को दिखा दे जिंदा है जिनको मर जाना था पहले दुरभाग अभी तक जिंदा है कि फिर नहीं मिला वो सक्स जो मुझको मिलने वाला था कैसे मिलता यार मुझे वो मुझमें मिलने वाला था बहुत इच्छा युवावत्साही थे कपिल मिश्रा और हमने बात की हिंदू-मुस्लिम एकता की कि दोनों तरफ से हम राष्ट की भक्ति की बात करें लेकिन से आवाज उठती है अफजल हम सर्मिंदा हैं तेरे कातिल जिंदा है घर-घर से अफजल निकलेगा जब यह बात होती है तो हमें अपने रशना धर्मिता पर ध्यान के अंदियत करने ही जुरूत है हम किसी को हम ठेकेदार ना बने जहां मुस्लिम समुदाय में अब्दुलकलाम अजाज जी जैसे हैं तो एक देश के शिक्षा मंत्री जो पहले शिक्षा मंत्री थे उन्होंने पूरी शिक्षा पंतर को यह बदल डाला दूश्यत कर डाला यह सोचना बढ़ेगा हम साहित्यकारों को हम सच लिखने का प्रयास करें हैं मैं किसी को आरोपित नहीं कर रहा हैं लेकिन समगर दिश्टे दे रहा हूं थोड़ा हम सच्चाई से कबूतर की तरह आंखें मूनना बंद करें जवरदार तौले के साथ मैं युवा जुस्विस्वर को मैं साधुबा देता हूं कपल मिश्चा को यह मेरी एक विप्तिकत एक वो थी आग्ग्रे था और अब मैं जिनको आमंत्रित करना चाहता हूं वह होते हैं अनुराग अमन बाचपई आप कानपूर से हमारे बीज में पदा रहे हैं और युवा कभी हैं युवा अस्ताक्षर हैं मुझे उनसे बहुत अपेक्षा है आज ऐसा आप रचना पाठ करके जाएं कि सत्मोला कभियों के चुपाल आपके सुभाग्य के दवार खोर सके सत्मोला कभी चुपाल में मेरे बच्चे आपका हार्दिक स्वागत है प्रमीन जी और सभी साहित्यकारों की आग्या के साथ एक कविता के साथ शुरू करूगा स्वागत कि मैं मिट्टी की सौंधी महग चाहता हूं बसाना वो जड़ शहर चाहता हूं हुआ था मैं रुकसत जहां से कभी बनाना वहां एक घर चाहता हूं जो थी मिटने की चाहत सभी के लिए मैं वापस वो अपना जुनू चाहता हूं हुआ था खतम मैं जहां पर कभी मैं करना वहीं से शुरू चाहता हूं मैं मिटी की सौंधी महग चाहता ह जिन चार लोगों की खातिर जले बच्पन कई, मैं उनको चिड़ा खेलना चाहता हूँ जिन चार लोगों की खातिर जले बच्पन कई मैं उनको चिड़ा खेलना चाहता हूँ मैं मिट्टी की सौंधी महक चाहता हूँ बसाना वो जड़ा शहर चाहता हूँ तू चाहता नहीं मुझे ये जानता हूँ मैं, फिर क्यूं नहीं तुझे मैं भूलना ही चाहता हूँ, देखा है तेरी पलकों पर अश्कों को मैंने अपने, बस बात यही है कि अब हसना ही चाहता हूँ, क्यूं रूठ जाते हैं मुझे सभी कभी कभी मैं अभी कभी कभी रूठना चाहता हूँ, मैं मिट्टी की सौंधी महट चाहता हूँ, बसाना वोजड़ा शहर चाहता हूँ, और नफरतों का अंधेरा तो मिट जाएगा, देर प्यार के सूरज के उगने की है, नफरतें क्यूं घुली हैं फिजा में यहां, खामोश क्यूं कुए यार है, इस शहर में ये शोर कुछ जचता नहीं, हूँ अनुराग केवल लमन चाहता हूँ, बसाना वो जड़ा शहर चाहता हूँ, एक गजल के चाहता हूँ, के रात भर हम चिरागां जलाते रहे, रात भर नींद को हम सुलाते रहे, चांद संग, रात भर चांद मेरा अकेला रहा, चांद संग हम मकेले रहे रात भर, रात भर हमने दिन की ही बातें करी, रात भर रात को हम जलाते रहे, रात भर आखों में एक साया रहा रात भर एक चहरा बनाते रहे रात भर जिंदगी के बगल बैठ कर रात भर मौत से हम निभाते रहे धूप आखों में भर कर सफर में रहे रोशनी में टहलते रहे रात भर हर सितारे को सूरज समझते रहे धूप आँखों पे मलते रहे रात भर हम चिरागां जलाते रहे रात भर नीद को हम सुलाते रहे एक गजल के कुछ अशार एक बिमारी है एक दवाई है एक बिमारी है एक दवाई है इश्क मांगा था मौत आई है आँख के नीचे जो है ये तारी की कुछ वफादारों की बेवफाई है उस से बिछडे तो ये खुला हम पे मा कसम हिज्जर मसीहाई है भीड में होते हैं मुस्कुराते हैं भीड में होते हैं मुस्कुराते हैं दूसरे लफजों में ये तनहाई है दूसरे लफ़ों में ये तनहाई है और अब वो सुलह करना चाहता है अब वो मुझसे सुलह करना चाहता है याने ये आखरी लड़ाई है एक बिमारी है एक दवाई है सत्मोला कम्यों की जपाल में अभी तक आप सुनने थे जेस्ट और स्रेस्ट कम्यों को आपने डक्टर कीरति काले को सुना आपने अनिल जोशी जी को सुना आपने अनेक शीरस्त कम्यों के साथ नावांकु लोगों को सुना आपको सत्मोला कम्यों की जपाल कैसा लगता है और सत्मोला कम्यों की चौपाल में यदि आप आजीवन सदस्य बनकर 6-6 मेने के अंतराल में आजीवन संपूर्ण जीवन का आल के लिए काविपाट करना चाहते तो आप आजीवन सदस्य बने टीवी स्ट्रोल पर चल रहे हैं साथ ही आपके लिए खुशकवरी है कि आप सत्मोला कम्यों की चौपाल को आप साधना न्यूज चैनल गूर्प का जो न्यूज चैनल हर खबर पहले वो केवल हर्याना का था वह पूरे राश्टिस तर पर व्याप्त हो चुका है ताटा अपले यानि टाटा स्काई पर पर प प्रात्री 11 वजे देखना ना भूले साथ ही साथ हर खबर के माध्यम से ही आप डिजिटल प्लेटफॉर्म पे भी हमारा कारिकम देख सकते हैं यानि कि आप यह हमारा कारिकम ऑनलाइन भी बहुत सुपरशिद हो चुका है और OTT प्लेटफॉर्म पे जा चुका है वहाँ प 11182 183 अगले रविवार फिर मिलती है नए जेस्ट और श्रेष्ट करने के साथ नमस्कार नमस्कार मैं सभी दर्शकों का और मेरे साथ जो प्रतिष्ठित कवी हैं महनुभाव जो कविता पढ़ने के लिए कत्रू है संचा लिखा है सब का अभिनंदन करता हूं आज के कारि अधिक हमी बहुत महत्वपूर है और वो कई कारणों से महत्वपूर है एक तो हम यह देखते हैं कि साहित्य और कविता का जन मानस पर असर है प्रभाव है उसकी लोक प्रियता है उसका निरंतर शरण हो रहा है अच्छी कविता अच्छी अच्छे विचार कविता के माध् से और उसमें भारतियता भारत की जड़ों के साथ चुड़ने की भात भारत की संस्कृति और भारत की विरासत को समझने की बात भारत के लोक को समझने की बात यह सब धिरे-धिरे हम पाते हैं कि हमारी कविता से हमारे साहित से लुप्त होती जा रही है और उसका एक सीधा क यह भी है कि वाचिक परंपरा लुप्त हो रही है, तो कि जब हम लिखकर पढ़ रहे हैं, तो फिर एक कही लोग जिसको कहते हैं कि ड्राइंग रूम कविता, वो उसका एक प्रभाव नजर में आता है, जो लोगों से जुड़ी, जड़ों से जुड़ी, अपनी विरासत से ज जीवी, उसके माध्यम से जो नवोदित कवी हैं, जो प्रतिष्ठित कवी हैं, उनकी कविता को लोगों तक लिजाना ये बहुत मैत्पून है, तो पहली बात तो यह है कि भारतियता को, अपने विचार को, राश्टियता के विचार को, जन जन तक पहुंचाने का एक इस कविता के माध्यम से हो, कविता को एक तरीके से पुना शशक्त करने का जो काम ये कारिकम कर रहा है, उसके लिए मैं इस पूरी टीम को, प्रवीन जी को, सभी साथ्यों का, को बधाई देता हूँ, अभिननन करता हूँ, दूसरी बात मुझे ऐसा ध्यान में आता है कि जो न मंच के माध्यम से, जो सत्मोला का मंच है, साधना टीवी का मंच है, जिसको प्रवीन जी सहियोजन करते हैं, और जिसमें आज भी इतने प्रतिष्ठित कवी, प्रमोज जी हैं, विद्रोही जी हैं, और सबसे बड़का कीरती काले जी हैं, जो कि देश विदेश में बहुत कमर्शिल एक्ट नहीं है, ये वास्तों में कविता की और साहिते की बहुत बड़ी सेवा है, जो इस कार्काम के माध्यम से की जा रही है, इसके लिए मैं पूना इस पूरी टीम का अभी नंदन करता हूं, धन्यवाद। जादू कर डाला, स्वाद स्वाद में जम कर खाया, सत्मोला ने खूप बचाया, सत्मोला